W R I N G S W R I N G S दोस्तों इस वर्ड का करेक्ट pronunciation होता है Wrings. इस वर्ड के अंदर डब्ल्यू हमारा साइलेंट होता है तो हम इसको रिंग या रिंग नहीं कहेंगे, हम इसको कहेंगे रिंग, रिंग। तो Wrings का हिंदी मतलब होता है मरोड़, मरोड़ना, मुड़ना, ऐंठना, निचोड़ना या कष्ट देना। मरोड़, मरोड़ना, मुड़ना, ऐंठना, निचोड़ना या कष्ट देना के लिए हम इंग्लिश वर्ड Wrings को यूज करते हैं। तो आइए दोस्तों अब हम Wrings से कुछ एग्जाम्पल जरूर समझ लेते हैं कि हम उसको इंग्लिश सेंटेंसेस में कैसे यूज करेंगे। और हमारा पहला एग्जाम्पल है please give the wet clothes a wrings. Please give the wet clothes a wrings मतलब कृपया गीले कपड़ों को निचोड़ दें। दोस्तों इस सेंटेंस में Wrings का मीनिंग हुआ निचोड़ना। चलिए दोस्तों हम Wrings का एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Please do not wrings my hands. Please do not wrings my hands मतलब कृपया मेरे हाथ मत मरोड़ो। दोस्तों इस सेंटेंस में भी Wrings का मीनिंग हुआ मरोड़ना। दोस्तों उम्मीद है आपको इस वर्ड का मीनिंग बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल पर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.